Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Iron, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है, इसके बारे में पढ़ेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। और हमारे पास जो है स्टील के टाइप्स भी हैं नीचे, वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और Iron के बारे में स्टडी करते हैं। Iron की जो सिंबल होती है वो एफ ई होती है और इसका जो नाम है केमिकल नेम वो हमारे पास फेरम होता है। तो फेरम की वजह से ही इसकी एफ ई जो है वो सिंबल आती है। Iron के लिए कहा जाता है fourth most abundant element in earth crust. हमारी अर्थ के अंदर चौथा जो है वो मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है वो Iron है। सबसे पहला हमारे पास क्या है? सबसे पहला ऑक्सीजन है, दूसरा हमारे पास सिलिकॉन है, तीसरा एल्यूमिनियम है और चौथा जो है वो हमारे पास Iron है। तो Iron के बारे में fourth most abundant element in earth crust, ये आपको पॉइंट याद रखनी। उसके बाद used in industries, manufacturing and construction. तो आपको पता है कि Iron को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इंडस्ट्रीज़ में, चीज़ों को मैन्युफैक्चर करने के लिए, बहुत सारी चीज़ों को बनाने के लिए, साथ में इसकी कंस्ट्रक्शन के लिए जो बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स वगैरह बनाई जाती हैं, बड़े-बड़े पुल वगैरह बनाए जाते हैं, तो उसके अंदर लोहा बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो Iron हमारे पास लोहा ही है, इसको हम पढ़ रहे हैं। तो इसके अंदर इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ है। आपके घर में भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो Iron से बनी हुई होंगी। तो Iron का बहुत ही ज़्यादा यूज़ है हमारे पास। और Iron जो है वो प्रेजेंट इन हेमोग्लोबिन, हमारे ब्लड के अंदर जो आर बी सीज़ मौजूद हैं, R B Cs red blood cells, ये बायो वाले ज़्यादा समझेंगे इसको। रेड ब्लड सेल्स जो मौजूद हैं हमारे ब्लड के अंदर, इनके अंदर क्या है, हेमोग्लोबिन होता है। हेमोग्लोबिन एक तरह की प्रोटीन्स होती हैं और इसके अंदर भी हमारे पास Iron पाया जाता है। तो हमारी बॉडी के अंदर भी ये Iron प्रेजेंट है हमारे ब्लड के हेमोग्लोबिन के अंदर, तो इसीलिए ये हमारे पास इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर भी इसकी इंपॉर्टेंस है। तो बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर भी हेमोग्लोबिन के अंदर Iron प्रेजेंट है, तो इसकी बायोलॉजी के अंदर भी इसकी, इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। Iron और, और हमारे पास क्या होते हैं, और हमारे पास क्या होते हैं, जब भी आ, किसी भी मेटल को जो है वो निकाला जाता है ज़मीन से, धरती से, जब उसको मिलता है हमें अर्थ से, उस मटेरियल को हम निकालते हैं, तो वो उस वो जो है प्योर फॉर्म में नहीं होता, उसके साथ बहुत सारी चीज़ें जो वो कंबाइंड होती हैं, तो वो आपस में मिक्स, बहुत सारे मिनरल्स जो आपस में मिक्स होते हैं और वो सारे मिक्स होकर एक तरह का पत्थर टाइप जो है वो बना देते हैं, उसे हम ओर कहते हैं। अब उस ओर के अंदर क्या होगा, आ, वो मेटल भी प्रेजेंट होंगे, साथ में उसके पास बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ भी उसके अंदर मौजूद होंगी। तो उसके बाद उसको निकाला जाता है, उसको प्योर बनाया जाता है, उसके अंदर से प्योर Iron वगैरह को, मेटल को जो है वो निकाला जाता है। तो इस तरह से ये ओर होते हैं। Iron के जो ओर्स हैं वो हमारे पास दो हैं इंपॉर्टेंट ओर, एक को हम कहते हैं मैग्नेटाइट और एक को हम कहते हैं हेमाटाइट। तो ये हमारे पास जो है वो ये मैग्नेटाइट है और F E three O four ये मैग्नेटाइट है, जबकि F E two O three ये हेमाटाइट है। दो हमारे पास इंपॉर्टेंट ओर हैं। इसके अंदर क्या आपको दिख रहा है, ऑक्सीजन दिख रही है और Iron भी जो है वो इसके साथ कंबाइंड फॉर्म में आपको दिख रहा है। इसके साथ भी और इसके अंदर मट्टी वगैरह बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ इसके अंदर प्रेजेंट होंगी। उसके बाद Iron जो है ये हमारे पास इसके, अगर हमें इसे Iron को एक्सट्रैक्ट करना है तो हम क्या करेंगे, metallurgy of Iron करेंगे। मेटलर्जी क्या होता है? मेटलर्जी एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर मेटल को निकाला जाता है, मेटल को जो है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है उसके ओर में से, और ओर में से मेटल जो है वो हमें प्योर फॉर्म में मिलता है। उससे इस, इस प्रोसेस को हम कहते हैं मेटलर्जी, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। हम copper की मेटलर्जी को स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, iron oxidize in air. Iron actually air के साथ जल्दी से ऑक्सीडाइज हो जाता है। एयर के साथ ये क्या करता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो यहाँ पर ये uh, यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा और क्या बना देगा, ऑक्साइड लेयर बना देगा अपने ऊपर। तो यहाँ पर ये फेरस ऑक्साइड होगा। तो फेरस ऑक्साइड क्या है, ये एक तरह की लेयर होगी इस Iron के ऊपर। अगर आप Iron को जो है वो मॉइस्चर के अंदर कहीं पर रख देते हैं तो क्या होता है, ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्शन करके अपने ऊपर जंग चढ़ा देता है। तो जंग जो लगना है Iron का, उसे हम कहते हैं ऑक्साइड लेयर। तो वो ऑक्साइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने पर ही ये Iron जो है वो Iron को जंग लगता है। Iron react with excess chlorine. Iron जो है वो क्लोरीन के साथ भी रिएक्शन कर सकता है, लेकिन क्लोरीन एक्सेस में होना चाहिए, ज़्यादा क्लोरीन होना चाहिए, तो वो ये रिएक्शन करेगा क्लोरीन के साथ। और यहाँ पर क्लोरीन का रिएक्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या बन रहा है, फेरस क्लोराइड बन रहा है। तो ये हमारे पास फेरस क्लोराइड यहाँ पर बन गया है। इस तरह से ये क्लोरीन के साथ रिएक्शन कर सकता है। इसकी जो यूजेज है, ये दो रिएक्शंस आपको याद रखने हैं। उसके बाद इसके यूजेज जो हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्रीज़ में इसे बिल्डिंग वगैरह और फ्लेवर को जो है वो बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। फ्लेवर क्या होते हैं, जो बड़े बड़े रोड होते हैं जो जा रहे होते हैं एक दूसरे के ऊपर, या फिर पुल वगैरह होते हैं, उन्हें फ्लेवर्स कहते हैं। तो ये हमारे पास इनको बनाने के लिए Iron बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो अगर आपको कोई चीज़ जो है वो हवा में बनानी है, एक रोड जा रहा होता है उसके ऊपर से एक रोड बनाना है, तो Iron की हम हेल्प लेते हैं, क्योंकि Iron बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो इसीलिए Iron को यूज़ किया जाता है और ये चीप भी है, सस्ता भी है और स्ट्रॉन्ग भी है, इसीलिए Iron को ज़्यादा यूज़ किया जाता है। बहुत सारे टूल्स बनाने के लिए Iron को यूज़ किया जाता है। वेपन्स बनाने के लिए हथियार जो हैं ये सारे Iron से ही बनते हैं। एप्ली एप्लियंसेस बहुत सारे हमारे पास हैं जो आप घर के अंदर बहुत सारी एप्ली एप्लियंसेस यूज़ करते हैं, बहुत सारे सामान यूज़ करते हैं जो Iron से बने हुए हैं। और रेल ट्रैक, हमारे रेल का, रेल की जो ट्रैक होती है, जो ट्रेन होती है जा रही होती है, उसके नीचे से जो उसकी ट्रैक होती है वो भी सारी Iron की होती है। उसके ऊपर जो है ट्रेन्स चलती हैं। ट्रेन्स का ट्रेन्स ट्रेन्स को बनाने के लिए, गाड़ियों को बनाने के लिए, ऑटोमोबाइल्स, तो बहुत ज़्यादा यूज़ है Iron का हमारी डेली लाइफ के अंदर। तो इस तरह से आप अपने आसपास देखकर इसके यूजेस जो है वो बता सकते हैं। अब हम नीचे आते हैं, इसका टॉपिक है स्टील टाइप्स। स्टील क्या होता है और स्टील के कौन कौन से टाइप्स हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। Steel types, Widely used alloy comprised of mainly iron. Steel क्या है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला Iron का अलॉय है। Iron का अलॉय का मतलब है Iron के साथ और ज़्यादा जो है वो कुछ और मेटल्स मिलकर ये आपस में कंबाइन होकर ये अलॉय बनाते हैं। अलॉय एक्चुअली क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा मिक्सचर होता है, दो से ज़्यादा मेटल्स का। तो Iron एक मेटल है, दूसरे भी इसमें एलिमेंट हम ऐड करके एक अलॉय बना सकते हैं। तो अलॉय क्या होता है, उसके अंदर उस सभी मेटल्स की खासियत जो है वो मौजूद होती है। अब यहाँ पर आप देखें तो स्टील है, स्टील में मेनली क्या मौजूद है, Iron मौजूद है। हम Iron से ही स्टील का अलॉय बनाते हैं। तो स्टील एक अलॉय है जिसके अंदर Iron मौजूद है कंबाइंड विद अदर एलिमेंट्स, और इसके अंदर दूसरे तो दूसरे एलिमेंट्स इसके अंदर जो कंबाइन होते हैं उसके अंदर हमारे पास कार्बन आता है, सल्फ़र, फास्फोरस, सिलिकॉन और मैंगनीज़। ये बहुत सारे एलिमेंट्स जो है इसके अंदर मिक्स किए जाते हैं डिफरेंट रेशियोज़ के अंदर। और इसमें सबसे ज़्यादा जो एलिमेंट्स होगा वो कौन सा होगा, ये हमारे पास होता है Iron. उसके बाद इसके अंदर बहुत ही थोड़ा थोड़ा अमाउंट जो है वो कार्बन, सल्फ़र, फास्फोरस और सिलिकॉन और मैंगनीज़ का भी इसके अंदर इंटर किया जाता है। तो उसके बाद हमारे पास ये अलॉय जो है स्टील बन जाता है। अब इनके जो रेशियोज़ के हिसाब से इनके डिफरेंट टाइप्स आ जाते हैं, जिनके अंदर किसी के अंदर कार्बन ज़्यादा है तो वो हमारे पास कार्बन स्टील बन जाएगा, और किसी के अंदर हमारे पास स्टेनलेस स्टील के अंदर क्या होगा, कोई और कंपाउंड इसके अंदर एलिमेंट जो है वो ज़्यादा होगा। तो इस तरह से डिफरेंट टाइप्स होते हैं स्टील के, वो भी हम डिस्कस करते हैं। अब ये अलॉय बनाए बनाने का फ़ायदा क्या है, तो the elements enhance the mechanical, thermal and chemical properties. Iron जो होता है वो सिंपल अगर Iron हम यूज़ करें, प्योर Iron यूज़ करें, तो उसके अंदर क्या होता है, Iron को जंग लग जाता है, उसके ऊपर ऑक्साइड की लेयर बन जाती है, जंग लग जाता है, जिससे Iron ख़राब होने लगता है। तो ये जो एलिमेंट्स हम दूसरे इसके अंदर ऐड कर रहे हैं, ये एलिमेंट्स क्या करते हैं, अपनी इनकी खुद की खुद की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो सारी इसके अंदर ऐड हो जाती हैं। तो इसकी जो है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़, थर्मल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़ सारी जो है वो चेंज हो जाती हैं। जैसे कि अगर सिंपल Iron हो तो अगर वो इतना मजबूत नहीं होगा मैकेनिकली, अगर हम उसके अंदर दूसरे एलिमेंट्स ऐड करके स्टील बनाते हैं तो स्टील और ज़्यादा मैकेनिकली मजबूत होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। थर्मल प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो Iron जो है वो उसकी थर्मल प्रॉपर्टीज़ कुछ और होती हैं, जबकि स्टील की उससे कुछ थर्मल प्रॉपर्टीज़ बेहतर होती हैं, मतलब हीट पर वो थोड़ा सा अच्छा रिएक्ट करता है, अच्छा इम्पैक्ट देता है हमें हमें। और केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी इन दोनों इनकी चेंज हो जाती हैं जब हम स्टील को बनाते हैं Iron से और दूसरे एलिमेंट से। तो इस तरह से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। सिंपल Iron को यूज़ करने से इतने ज़्यादा फ़ायदे नहीं मिलते जितना स्टील को यूज़ करने से मिलते हैं। तो अब स्टील के कुछ टाइप्स हैं हमारे पास, जैसे कि सबसे पहला टाइप है कार्बन स्टील, दूसरा टाइप है stainless steel, tool steel and alloy steel. ये हमारे पास चार टाइप्स जो है वो बुक के अंदर मेंशन है।
और भी टाइप्स हैं स्टील के, लेकिन यहाँ पर कार चार जो हैं ये मेन हमारे पास टाइप्स हैं। तो कार्बन स्टील इसको देखें तो हमारे पास कार्बन स्टील ये यूज़ होता है मशीनरी के अंदर। इसके अंदर ज़्यादा जो रेशो होता है वो कार्बन का होता है। अब आया इसका मतलब ये नहीं है कि Iron से भी ज़्यादा कार्बन होगा, इसका मतलब है कि Iron सबसे मेन एलिमेंट होगा, बाकी के जो एलिमेंट होंगे उसमें कार्बन का रेशो जो है वो ज़्यादा होगा। तो इस तरह से इस ये मशीनरी के अंदर, पाइप्स के अंदर, ट्यूब्स के अंदर और ऑटोमोटिव पार्ट के अंदर यूज़ होता है। ये थोड़ा सा ब्लैक कलर का भी होता है और इस तरह से ये मशीन्स के अंदर, पाइप्स के अंदर और ट्यूब और ऑटोमोटिव मीन्स जो कि हमारे पास नट वगैरह बनते हैं वो इससे बनते हैं, कार्बन स्टील से बनते हैं। उसके बाद स्टेनलेस स्टील होता है जिसका कोई स्टेन नहीं लगता, कोई दाग नहीं लगता। ये हमारे पास किचन के अंदर यूज़ होता है। इसके अंदर हम ब-, इसके बर्तन वगैरह बनाते हैं, क-, कटलरी बनाते हैं, मेडिकल इक्विपमेंट भी इससे बनते हैं, जिसको, जिससे सर्जरी वगैरह होती है वो सारे स्टेनलेस स्टील से बनते हैं। उसके बाद tube, tool steel, tool steel क्या होता है, इस, इससे हम डिफरेंट टाइप्स के टूल बनाते हैं, जो कटिंग के लिए कटर वगैरह हमारे पास जो मौजूद होती है, कैंची वगैरह, वो सारे इससे बनते हैं। और ड्रिलिंग एप्लियंसेस जो कि हम दीवार में ड्रिल मशीन होती है उससे हम बनाते हैं, तो ड्रिलिंग मशीन्स वगैरह ये सारे जो हम इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, ये टूल्स जो हम यूज़ करते हैं, ये टूल सारे मैकेनिकल टूल जो है ये स्टील के बने होते हैं, टूल स्टील के बने होते हैं। उसके बाद अलॉय स्टील जो है ये हमारे पास ज़्यादातर जो वो ऐसे बर्तन वगैरह के लिए यूज़ होता है जिसे हम जलाने का काम करते हैं, जैसे फ्राई पैन, टोस्टर वगैरह। इसके अंदर क्या होता है, हम इसको हीट देते हैं तो इस अलॉय स्टील की हीट जो थर्मल प्रॉपर्टीज़ है वो थोड़ी ज़्यादा होती हैं, तो इसीलिए हम फ्राई पैन को जो है वो फ्राई पैन के अंदर अलॉय स्टील को यूज़ करते हैं और टोस्टर के अंदर भी हम इसको यूज़ करते हैं। फ्राई पैन का मतलब है हम कोई चीज़ जिसमें फ्राई करते हैं, जो हमारे पास बर्तन होता है जिस जिसको ज़्यादा हीट देनी होती है, तो पकाने वाली चीज़ों चीज़ों के जो बर्तन हैं वो हमारे पास अलॉय स्टील से बनते हैं। उसके बाद हम आते हैं कॉपर पे, और कॉपर का थोड़ा सा टॉपिक है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम metallurgy of copper की जो है वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं कॉपर क्या है। ये डेंस मेटल है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। रेडिश ब्राउन कलर का है ये। इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ये आपको याद रखनी होगी। ये हार्ड होता है और डेंस होता है, मेलिएबल एंड डक्टाइल होता है। इसका मतलब है हम इसको वायर्स इसकी बना सकते हैं, शीट्स इसकी बना सकते हैं, इसको प्रेस करके इसकी शीट बनाई जा सकती है, इसकी वायर्स बनाई जा सकती हैं, तो उसे हम कहते हैं मेलिएबल एंड डक्टाइल। तो ये मेलिएबल एंड डक्टाइल होता है। Second highest electrical conductor after silver. ये सिल्वर से ज़्यादा जो है, सिल्वर से थोड़ा सा कम कंडक्टर है, लेकिन जो है वो ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, इसीलिए इसको इलेक्ट्रिकल चीज़ों के अंदर ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो कॉपर को किसके अंदर यूज़ किया जाता है? इलेक्ट्रिकल चीज़ों के अंदर। तो हमारे आपके घर में जो वायर्स वगैरह हैं, सारी इलेक्ट्रिसिटी की वायर लगी हुई है, उनके अंदर जो मेटल यूज़ किया गया है वो क्या है? वो कॉपर है। सिल्वर जो है वो थोड़ा सा महंगा मेटल होता है, ये भी अच्छा कंडक्टर है। ये सबसे फर्स्ट नंबर पे जो ज़्यादा कंडक्टर है, बहुत ही गुड कंडक्टर है, बेस्ट कंडक्टर जो जिसे हम कह सकते हैं, ये हमारे पास सिल्वर है।
उसके बाद सेकंड जो best second highest electrical conductor है वो कॉपर है। तो कॉपर थोड़ा सा चीप होता है सिल्वर से, इसलिए कॉपर को ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और कॉपर हमारे पास जो है वो वायर्स वगैरह के अंदर, हमारे इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो कॉपर की सिंबल आपको पता होगी, इसकी सिंबल है सी यू और इसका जो एटॉमिक नंबर है वो है ट्वेंटी नाइन। तो इस तरह से आपको ये थोड़े से ये सिंपल चीज़ें तो याद ही होंगी। आगे चलते हैं, कॉपर के अंदर कुछ इसके रिएक्शंस देखते हैं। तो कॉपर कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है, ये रिएक्शन आपको याद होना चाहिए। कॉपर जो है ये H two S O four sulphuric acid के साथ रिएक्शन करता है। ये कंसनट्रेटेड होना चाहिए सल्फ्यूरिक एसिड, और इससे ये रिएक्शन करेगा तो हमारे पास क्या बनेगा, कॉपर जो है ये सल्फेट के साथ जाके रिएक्शन कर लेगा और इस तरह से हमारे पास कॉपर सल्फेट बन जाएगा और एस ओ टू गैस यहाँ से जो है रिलीज़ हो जाएगी। जब भी sulphur H two S O four जो है मेटल से रिएक्ट करता है तो हमारे पास सल्फर डाइऑक्साइड गैस भी बनती है और वो साथ में वाटर बनता है और ये हमारे पास जो है वो कॉपर सल्फेट यहाँ पर कंपाउंड में मिल जाएगा। उसके बाद nitric acid H N O three, इससे रिएक्शन होता है कॉपर का, तो कॉपर यहाँ पर क्या बनाता है, कॉपर नाइट्रेट बनाता है। यहाँ पर ये नाइट्रेट के साथ कॉपर रिएक्शन कर लेगा तो यहाँ पर कॉपर नाइट्रेट बनाएगा और उसके बाद हमारे पास यहाँ पर नाइट जो नाइट्रिक ऑक्साइड गैस है ये हमारे पास यहाँ पर मिल जाएगी और साथ में वाटर रिलीज़ होगा। तो ये दोनों सेम ही हैं, हमारे पास दोनों एसिड हैं, इससे रिएक्शन हो रहा है और साथ में हमारे पास एक यहाँ पर नाइट्रेट बन रहा है, यहाँ पर हमारे पास सल्फेट बन रहा है और यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बन रही है। तो इस तरह से ये हमारे पास दो गैसेस और दो कंपाउंड्स हमें मिल जाते हैं जब रिएक्शन होता है कॉपर का एसिड के साथ। तो यहाँ पर दो एसिड के साथ कॉपर का रिएक्शन शो किया गया है। इसके यूजेज कुछ देख लें तो यूजेज इन इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेज, आपको पता है कि कॉपर ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेज के अंदर यूज़ किया जाता है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल वायर्स के अंदर, केबल्स के अंदर, मोटर के अंदर, आल्सो प्लम्बिंग, प्लम्बिंग के अंदर भी मतलब पाइप्स वगैरह यूज़ बनाने के लिए भी ये यूज़ होता है। टेली कम्युनिकेशन में बहुत ही ज़्यादा इसका रोल है, मतलब जो हमारे कंप्यूटर वगैरह बहुत सारे जो कम्युनिकेशन की एप्लीकेशंस हैं उन सभी में ये ज़्यादा यूज़ होता है। कॉइनेज के अंदर और अलॉय बनाने के लिए, मतलब कॉइन्स वगैरह बनाने के लिए और अलॉय बनाने के लिए भी ये ज़्यादा यूज़ होता है। तो अलॉय के अंदर ज़्यादा कॉपर को यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से ये कुछ यूजेज़ हैं जो आपको ध्यान में रखने होंगे, आपको याद करने होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि हमारा लॉन्ग क्वेश्चंस के अंदर आएगा, metallurgy of copper. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दुआ दुआ में याद रखिएगा और thank you so much for watching, और अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ाई करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।